यहीं से रूपजी बात करेंगर गवार कॉंपलेक्स की तो गवार गम का फरवरी वायदा देख रहे हैं 12,000 के पार्ड निकल चुका है 12,180 पर ट्रेड करता नजर आ रहे हैं और गवार सीर भी 6400 के उपर है 520 का ही लगा चुका है रूपा जी आपने जो टारगेट दिया था कि गवार गम में 12,000 के भी लेवस देखने को मिल सकते हैं और गवार सीर में 6500 के आज आपका वो टारगेट फिर सची वहते नजर आ चुका है अब आपको यहां से क्या लगता है यहां से आगे तेजी कॉंटिनूशन में रहेगी या फिर यहां से प्रॉफिट बोकिंग बनेगी देखे हलकी फुलकी करेक्शन आ सकती है क्योंकि तेजी काफी देख ली हमने लेकिन अब देखी अगर यहां पर मार्केट सस्टेन रहता है गवार गम 12,000 के उपर सस्टेन रहता है तो यहां से अब जो टारगेट आता हुआ दिखाई दे रहा है से पंदरा हजार तक की तेजी गवार गमे बनती हुई दिखाई दे सकती है वहीं सीड भी अक्सर सो से लेकर साथ हजार तक की तेजी की तरफ मार्केट जा सकता है यहांनि काफी बुलिश बन रहा है अभी जो है डिमांड एहम रोल प्ले करती हुई नजर आ रही है अगर इनी लेवल्स के उपर फर्से मांग मार्केट में निकलती रही तो बजारों में एक तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है अगर यहां पर ट्रेडर्स की तरफ से हुज सेलिंग की गई तो फिर एक प्रेशर जो है वो इस कोमोडिटी पर बन सकता है इसमें बाइंग में बना रहा जा सकता है जिसके पास माल रखा हुआ है वो कुछ एक लिक्विडेट कर सकते हैं लेकिन यहां से अगर तेजी बनी तो 13,000 से 15,000 तक गवार गम को ले जा सकती है और सीड जो है 800 से 7,000 तक उपर जा सकती है तो यानि कि जिस हिसाब से गवार गम और गवार सीड में करण सिनेरियो बनता नजर आ रहा है फंडमेंटल्स देखने को मिल रहे है उसके मताबिक तो रूपा जी को यही लग रहा है कि गवार गम और गवार सीड में आगे जाके तेजी देखने को मिल सकती है